Hello everyone, welcome to competition community. FTR की इस वीडियो सीरीज में छत्तीसगढ़ सामान्य अध्ययन से संबंधित हम यहाँ पर क्वेश्चन आंसर कर रहे थे और इसी क्रम में ही आज हम मिट्टी वाला टॉपिक यानी छत्तीसगढ़ में मिट्टियों को देखेंगे। छत्तीसगढ़ में मिट्टियों को देखने के पहले हमें ये देखना होगा कि आखिर मिट्टियाँ क्या होती हैं। हम सबको पता है कि मिट्टियाँ जो निर्मित होती हैं वह होती हैं पत्थरों से यानी कि चट्टानों से, ठीक। तो इसका जो मूलभूत तत्व है वह है रॉक। जिस तरह से हम लोगों ने रॉक के बारे में पहले डिस्कस किया था और इसके बारे में एकदम विस्तार से चर्चा हमारे मोबाइल कोर्स में दिया हुआ है। साथ ही साथ आप, अ, प्लेलिस्ट में भी जाके मिट्टी से संबंधित एक वीडियो, टोटल इसके 5 वीडियो मोबाइल कोर्स में, इसके एक वीडियो वहाँ पर है तो उसको भी आप देख सकते हैं, ठीक। तो और काफ़ी कुछ आपके कॉन्सेप्ट्स क्लियर हो जाएंगे। फिलहाल ये मैं थोड़े से कॉन्सेप्ट्स क्लियर करने की कोशिश करूँगा ताकि आपके क्वेश्चंस यहाँ पर, अ, मैक्सिमम हो जाए, ठीक है। तो मिट्टी क्या है? मिट्टी जो बनती है, प्रमुख रूप से ध्यान दीजिएगा, एक चट्टान होता है, ठीक। चट्टान विभिन्न पर्यावरणीय प्रक्रियाओं के द्वारा या विभिन्न इन्वायरमेंटल फैक्टर के द्वारा ये ब्रेक होता है। ब्रेक होने के बाद इसका निर्माण गोलाश्म के रूप में या जिसको मैं बोलता हूँ पेबल्स, ठीक, गोलाश्म के रूप में होगा और गोलाश्म फिर से ब्रेक होकर यह बजरी का निर्माण करती है। बजरी मतलब होता है ग्रेवल्स, ठीक, यानी कि चट्टान, चट्टान के बाद गोलाश्म, गोलाश्म के बाद बजरी, ये ब्रेक होता जा रहा है। एंड then उसके बाद बजरी के बाद आपका जो निर्माण होगा वह होगा सैंड यानी कि रेत, ठीक। सैंड के बाद जो निर्माण होगा वह होगा आपका सिल्ट, जिसे हम हिंदी में बोलते हैं गाद, क्लियर। और सिल्ट के बाद जो होगा वह होगा आपका क्ले। तो मेन फैक्टर आपको ये तीन चीज़ों को याद रखना है, यानी कि अगर मैं मिट्टी की बात करूं तो मिट्टी यानी कि soil, soil is the combination of sand, silt and clay, ये मिट्टी का पहला डेफिनेशन, ठीक। मिट्टी का दूसरा डेफिनेशन की अगर मैं बात करूं या टाइप्स ऑफ मिट्टी या, अ, लाइक बोला जा सकता है कि, अ, टाइप्स ऑफ सॉइल कैसे ये टॉपिक को क्रिएट करेंगे, तो याद रखेंगे कि जो मिट्टियां होती हैं वह कार्बनिक और अकार्बनिक पदार्थों का मिश्रण होती है। अर्थात ऐसे पदार्थ, अर्थात ऐसे पदार्थ जो कार्बनिक होंगे और जो अकार्बनिक होंगे और वो मिट्टी में होंगे, उसके आधार पर मिट्टी का प्रकार डिसाइड होगा या उसे विस्तार से हम समझेंगे। तो चलिए हम देखते हैं कि मिट्टी का प्रकार हम कैसे निकाल सकते हैं। तो ध्यान रखेंगे, कंपोजिशन, कंपोजिशन ऑफ सॉइल यानी कि मिट्टी का संगठन, दूसरा कंपोजिशन ऑफ सॉइल, देन उसके बाद आएगा आपका size of particles, size of particles, ठीक। साइज ऑफ पार्टिकल्स मतलब सैंड कितनी मात्रा में है, सिल्ट कितनी मात्रा में है, क्ले कितनी मात्रा में है, ठीक। तो यह भी एक टाइप होता है, on the basis of soil particle कुछ डिवाइड किया जाता है, जैसे कि लोमी सॉइल वो भी एक पार्ट है, क्ले सॉइल वो भी एक पार्ट है, सैंडी सॉइल ये भी एक पार्ट है। तो on the basis of particle size अगर सॉइल को डिफाइन किया जाए तो इस प्रकार से डिफाइन किया जाएगा, और on the basis of size particle and composition of soil and rock, के बेसिस पर बाइफरकेट किया जाए तो छत्तीसगढ़ की मिट्टी को पांच प्रकार से डिवाइड किया जा सकता है। ठीक है, तो ध्यान रखेंगे कि हमको प्रकार निकालना है, क्योंकि हमारा मेन टॉपिक या क्वेश्चन जो आने वाला है मिट्टी के कितने प्रकार होते हैं, पहला पॉइंट इसको समझना है। तो मिट्टी के कितने प्रकार होंगे, तो इस चीज़ को ध्यान रखने के लिए हमें ध्यान क्या कंपोजिशन है सॉइल की, दूसरा देखना होगा क्या साइज पार्टिकल है यानी कि पार्टिकल की साइज क्या है, और तीसरा देखना होगा किस चट्टान से बनी हुई है। अर्थात इन तीनों को मिलाने के पश्चात हम मिट्टी का एक प्रकार निकालेंगे और वो मिट्टी के प्रकार अलग अलग संस्थाओं के द्वारा और स्थानीय आधार पर अलग अलग उसके नाम होंगे। तो चलिए आइए उसे देखते हैं। तो इस तरह से मैंने मिट्टी का वर्गीकरण बना के रखा हुआ है, इसे आप नोट कर सकते हैं। तो ध्यान रखेंगे भारतीय भूमि एवं मृदा संरक्षण विभाग आईसीएआर के द्वारा जो मिट्टी के प्रकार को डिवाइड किया गया टोटल पांच प्रकार से, एफओ सॉइल टेक्सोनॉमी के द्वारा चार प्रकार से और स्थानीय आधार पर चार प्रकार से। तो छत्तीसगढ़ के मिट्टी का वर्गीकरण क्वेश्चन पूछ सकता है, इसके आधार पर कितनी मिट्टियां हैं? पांच। इसके आधार पर कितनी मिट्टियां हैं? चार। इसके आधार पर कितनी मिट्टियां हैं? चार, मेनली चार। ठीक, और स्थानीय आधार पर बहुत सारी मिट्टियों को मिलाकर अलग अलग नाम लिया जाता है। तो भारतीय भूमि एवं मृदा संरक्षण विभाग तथा आईसीएआर के द्वारा, ध्यान रखेंगे आईसीएआर के द्वारा कुल कितनी मिट्टियां हैं? पांच। पहली लाल पीली मिट्टी यानी कि रेड येलो सॉइल, दूसरी लेटेराइट मिट्टी, तीसरी लाल बलुई यानी कि रेड सैंडी मिट्टी, चौथी लाल दोमट मिट्टी यानी रेड लोमी सॉइल, और पांचवी है काली मिट्टी या जिसे मैं ब्लैक सॉइल बोलूंगा, जिसे मैं कॉटन सॉइल भी बोलूंगा, जिसे मैं रेगुर सॉइल भी बोलूंगा या कपासी मिट्टी भी बोलूंगा। ठीक, तो इस तरीके से पांच हो गया। अब यही लाल पीली मिट्टी जो है उसे मैं क्या बोलता हूं? अल्टीसोल। ठीक, और यही अल्टीसोल स्थानीय आधार पर क्या कहलाता है? मटासी मिट्टी। एक चीज क्लियर। दूसरा लेटेराइट मिट्टी, ठीक, और इस लेटेराइट को मिट्टी को मैं बोलूंगा भाटा मिट्टी या मुर्मी मिट्टी। ठीक, और इन दोनों को ही क्या बोला जाता है? अल्टीसोल्स की कैटेगरी में रखा जाता है। ध्यान रखेंगे अल्टीसोल्स की कैटेगरी में रखा जाता है किसको? लाल पीली मिट्टी एवं लेटेराइट मिट्टी को। फिर नेक्स्ट बात आती है लाल बलुई मिट्टी की। तो लाल बलुई मिट्टी और आपका लाल दोमट मिट्टी, ठीक, इसे बोला जाता है अल्फीसोल। लाल बलुई मिट्टी एवं लाल दोमट मिट्टी जो होता है मेरा अल्फीसोल। ठीक, अब उसके बाद ध्यान रखेंगे काली मिट्टी। काली मिट्टी भी तीन प्रकार से डिवाइड होती है, गहरी काली मिट्टी, मध्यम एवं हल्की। तो गहरी काली को मैं बोलूंगा वर्टिसोल्स एंड मध्यम एवं काली को मैं बोलूंगा इंसेप्टिसोल्स। करेक्ट होती है बात यहां तक। तो इस तरह से एक बाइफर्केशन आप ध्यान रखेंगे ताकि आप कंपेयर करके इसको स्टडी कर सकें। ठीक है, चलिए अब ये चीज को ध्यान रखना है कि काली मिट्टी को ही क्या बोलता हूं मैं? कन्हारी मिट्टी। तो यहां पर तीन मिट्टियां ऐसी हैं जिसको मैं डायरेक्टली बोल रहा हूं। लाल पीली को मैंने मटासी बोला, ठीक, उसका लेटेराइट को मैंने भाटा मुर्मी बोला, ठीक, या बंजर ही बोलते हैं। काली मिट्टी को मैंने कन्हारी बोला।
करेक्ट। अब बात यह है कि मटासी मिट्टी और आपकी कन्हारी मिट्टी दोनों मिलकर कौन सी मिट्टी बनाती है, तो ध्यान रखेंगे दोरसा मिट्टी बनाती है। मटासी और कन्हारी को मिला लिया जाए या दोनों की प्रॉपर्टी या दोनों के गुण या विशेषताएं जब एक मिट्टी में मिलती हैं तो उस मिट्टी का नामकरण हो जाता है डोरसा मिट्टी। ठीक, चलिए अब यहाँ पर कुछ विस्तार के आधार पर बात करते हैं, कुछ क्वेश्चंस और अभी आगे देखेंगे जिसके आधार पर हम डायरेक्टली इसको सॉल्व करते जाएंगे। ठीक है, थोड़ी सी थ्योरी मैं आपको बता दे रहा हूँ और इसे नोट कर लें। तो सबसे ज़्यादा विस्तार क्वेश्चन पूछता है विस्तार के आधार पर, तो ध्यान रखिएगा कि अगर मैं विस्तार की बात करूं तो इस तरीके से मैंने छत्तीसगढ़ को डिवाइड किया है। ये, ये आपका नॉर्थ छत्तीसगढ़, ये मध्य छत्तीसगढ़ और ये दक्षिण छत्तीसगढ़। ठीक, तो ध्यान रखेंगे नॉर्थ एंड मध्य, नॉर्थ एंड मध्य में आपको मिलेगा लाल पीली मिट्टी। अभी कुछ ही मिट्टी का बाइफर्केशन देख रहा हूं मैं, लाल पीली मिट्टी कहाँ, नॉर्थ एंड मिड, करेक्ट। अब उसके बाद बात करते हैं लाल पीली मिट्टी के पश्चात हम देखेंगे लेटेराइट मिट्टी। तो ध्यान रखिएगा जो लेटेराइट मिट्टी होगा वह छत्तीसगढ़ के इस वाले डायरेक्शन में आपको मिलेगा, यानी कि यहाँ पे जसपुर वाले पार्ट में। तो याद रखेंगे छत्तीसगढ़ के कौन से डायरेक्शन में, उत्तर पूर्व डायरेक्शन में या उत्तर पूर्व दिशा में मुझे लेटेराइट सॉइल या लेटेराइट मिट्टी की प्राप्ति होती है। ठीक, तो दो मिट्टियां क्लियर हो गई आपको। फिर नेक्स्ट पॉइंट है लाल बलुई मिट्टी। तो दंडकारण्य का जो क्षेत्र होगा, ठीक है, तो दंडकारण्य का क्षेत्र होगा वह होगा आपका रेड सैंडी सॉइल। तीन मिट्टियां क्लियर। चौथी मिट्टी आपको पता है मैं किसकी बारे में बात करूंगा, लाल दोमट मिट्टी या रेड लोमी सॉइल। तो याद रखेंगे ये कॉर्नर सुकमा का कुछ भाग एवं जगदलपुर का यानी कि बस्तर का कुछ भाग, ये वाला नदी किनारे, ठीक, तो इसे मैं बोलूंगा लाल दोमट मिट्टी। चार मिट्टी क्लियर हो गई आपकी। चलिए उसके बाद बात करते हैं काली मिट्टी की। तो काली मिट्टी ध्यान रखेंगे मैकल रेंज वाले कुछ पार्ट में, बेमेतरा वाले कुछ पार्ट में और इधर, यानी कि इस तरीके से ये मिट्टियां हमें देखने को मिलती हैं छत्तीसगढ़ में इस बेल्ट पे। ठीक है, क्यों दिखेंगे मैं आपको बताऊंगा। ठीक, क्योंकि जब मैं इधर आता हूँ, जब इधर मैं मैप देखता हूँ तो ये उसके तहत यहाँ पर एक इसका क्या है, एक्सटेंशन है। ठीक है, चलिए ये आप लोगों ने नोट कर लिया। तो यहाँ पे लाल पीली मिट्टी, लेटेराइट मिट्टी, रेड सैंडी सॉइल एंड लाल दोमट मिट्टी आ जाती है। अगर मैं परसेंटेज की बात करूं परसेंटेज की बात करें या सबसे ज्यादा विस्तार कौन सी मिट्टी का है, तो आप ध्यान रखेंगे सबसे ज्यादा विस्तार किसका है, लाल पीली मिट्टी का। कितना, 50 टू 60 परसेंट। जैसे कि मैंने अभी बताया कि ये कौन सा पार्ट में है, ये नॉर्थ एवं मिड में स्थित है। ठीक, फिर लेटराइट मिट्टी छोड़ देते हैं, लाल बलुई मिट्टी। द नेक्स्ट पार्ट आ जाता है आपका लाल बलुई मिट्टी, जो कितना भाग में है, जो 25 से लेकर 30 प्रतिशत में फैला हुआ है। लाल बलुई मिट्टी मैंने कहाँ बताया, पूरे दंडकारण्य वाले हिस्से, यानी कि जो प्रमुख दो मिट्टियां हैं सबसे ज्यादा क्षेत्रफल में फैली हुई लाल पीली मिट्टी जो उत्तर और मध्य में और दक्षिण में है आपकी लाल बलुई मिट्टी, यानी कि ये 50 टू 60 परसेंट उत्तर एवं मध्य मिलाकर, और ये जो 25 से 30 परसेंट ये दंडकारण्य वाले बेल्ट पे स्थित है। देन हम बात करते हैं यहाँ पे लाल दोमट मिट्टी, तो लाल दोमट मिट्टी जो है 10 टू 25 परसेंट स्थित है। तो इस तरह से अगर विस्तार में बात करें क्षेत्रफल के आधार पर, लाल पीली मिट्टी, उसके बाद लाल बलुई मिट्टी और ये लाल दोमट मिट्टी, ये क्रम में क्वेश्चन बन सकता है। ठीक, चलिए उसके बाद अगर क्वेश्चन आता है कि छत्तीसगढ़ की स्थानीय मृदा में सबसे महत्वपूर्ण मिट्टी या सबसे उपजाऊ मिट्टी कौन सी है, तो ध्यान रखेंगे कन्हारी मिट्टी सबसे उपजाऊ होगा। उसके बाद मटासी को आप लेंगे और मटासी के बाद आप डोरसा को महत्वपूर्ण लिया जाएगा। तो ये तीन मिट्टियों को और याद रखें। ये मैंने बताया उपजाऊ या उत्पादकता के आधार पर कौन सी मिट्टी ज़्यादा उत्पादन करने में क्या है, कैपेबल है या क्षमतावान है। तो कन्हारी, कन्हारी के मटासी और मटासी के बाद डोरसा। तो ये भी आप क्या करेंगे, ध्यान रखेंगे। चलिए अब हम क्वेश्चन देखते हैं, क्वेश्चन नंबर वन। तो जो क्वेश्चन नंबर वन है, पहला क्वेश्चन है असत्य कथन बताएं। ठीक, तो असत्य कथन बताना है और जैसे ही मैंने कहा है कि मिट्टी का जो मूल तत्व होता है वह होता है चट्टान, यानी चट्टानों के ब्रेक होने से ही मिट्टी का निर्माण होगा। तो ध्यान रखेंगे लाल पीली मिट्टी धारवाड़ क्रम की चट्टानों के क्षरण से निर्मित होती है, लाल रेतीली मिट्टी ग्रेनाइट और नीस तथा धारवाड़ के क्षरण से निर्मित होती है, काली मिट्टी डेक्कन ट्रैप के बेसाल्ट चट्टानों के क्षरण से निर्मित होती है और लाल दोमट मिट्टी आर्कियन और ग्रेनाइट के क्षरण से निर्मित होती है। क्या होगा आंसर बताएं आप लोग, क्या होगा इसका आंसर? होगा ए। इसका आंसर होगा ए। यहां पर भी कुछ चीजें और क्लियर करनी, जैसे कि मैंने आपको पहले बताया कण के आधार पर कुछ मिट्टियों के प्रकार होते हैं, साथ ही साथ चट्टानों के आधार पर भी मिट्टियों के प्रकार होते हैं। तो क्वेश्चन नंबर वन जो है इसका आंसर होगा ए। याद रखेंगे लाल पीली मिट्टी, लाल पीली मिट्टी पहला प्रॉपर्टी मैंने आपको बताया था ये सबसे ज्यादा क्षेत्रफल में, दूसरा प्रॉपर्टी बताया मैंने नॉर्थ प्लस मिड में फैला हुआ है, तीसरा ध्यान रखेंगे यह कड़प्पा चट्टानों से, कड़प्पा चट्टानों से यह निर्मित होती है। जिस प्रकार से मैं बताया ना कि चट्टान, चट्टान के बाद क्या बनेगा, चट्टान के बाद पेबल्स आते हैं, ठीक है, गोलाश्म, गोलाश्म के बाद बजरी, बजरी के बाद सैंड, सैंड के बाद सिल्ट और सिल्ट के बाद आपका क्ले।
ठीक, तो लाल पीली मिट्टी जो है यह कड़प्पा चट्टानों से निर्मित होगा और प्लस आप बोल सकते हैं गोंडवाना चट्टान, करेक्ट। तो ध्यान रखेंगे आप, कई जगह ऑप्शन में आपको कड़प्पा चट्टान ही मिलेगा और कई जगह ऑप्शन में गोंडवाना चट्टान मिलेगा और कई जगह दोनों चट्टानें मिलेंगी। तो याद रखेंगे दोनों चट्टानों से, दोनों चट्टानों से मिलकर लाल पीली मिट्टी बनती है, यानी कि जो लाल पीली मिट्टी है, लाल पीली मिट्टी जो है वह नॉर्थ पे और मिड पे दोनों जगह मिलेगी, लेकिन दोनों की प्रॉपर्टी में थोड़ा सा फर्क होगा, थोड़ा सा फर्क होगा, मतलब उनकी एसिडिटी, उनका एसिड प्रॉपर्टी एंड उनके बेसिक प्रॉपर्टी में डिफरेंस होगा, हम आगे देखेंगे इसे। ठीक, तो पहला क्वेश्चन जो है उसका आंसर ए होगा क्योंकि ये गलत है। लाल पीली मिट्टी कड़प्पा क्रम या गोंडवाना क्रम की चट्टानों से निर्मित होता है। लाल रेतीली ग्रेनाइट, लाल रेतीली मैंने आपको बताया दक्षिण की तरफ, आपको सबको पता है कि धारवाड़ एवं आर्कियन चट्टाने हैं, और काली मिट्टी जो होती है वो उसका निर्माण या उसका फॉर्मेशन वोल्केनिक इरप्शन से हुआ या ज्वालामुखी उद्भेदन से हुआ है। तो इस तरह से असत्य कथन बताएं ए। सेकंड क्वेश्चन है, छत्तीसगढ़ की मिट्टी और निर्माण असत्य है, बताइए। काली मिट्टी जैसा मैंने बताया बेसाल्ट आग्नेय चट्टानों से क्षरण से हुआ, बिल्कुल सही। लाल पीली मिट्टी कड़प्पा चट्टानों के क्षरण से हुआ, ये भी सही है। लाल रेतीली मिट्टी धारवाड़ चट्टानों के क्षरण से हुआ है, ये भी सही है। तो इसका आंसर होगा डी, इनमें से कोई नहीं, अर्थात उपरोक्त जितने भी दी हुई हैं वो सारे कथन सत्य हैं, कोई भी असत्य नहीं है, तो आंसर होगा डी। नेक्स्ट आते हैं हम क्वेश्चन नंबर थ्री की तरफ, सुमेलित कीजिए। पहला दिया मटासी मिट्टी, दूसरा भाटा मिट्टी, तीसरा कन्हार मिट्टी, चौथा डोरसा मिट्टी। तो ये जब क्वेश्चन आ रहा है तो पहले दिमाग में लगाएं कि जो मैंने पांच बाइफर्केशन बताया, लाल पीली मिट्टी, लेटेराइट मिट्टी, लाल दोमट मिट्टी, लाल रेतीली मिट्टी और काली मिट्टी, इन पांचों पे कौन कौन सी मिट्टी आएगी। तो मटासी मिट्टी का मतलब कौन सा मिट्टी हो गया, लाल पीली मिट्टी। भाटा मिट्टी का मतलब कौन सा मिट्टी होगी, लेटेराइट मिट्टी। कन्हार का मतलब काली मिट्टी, और डोरसा का मतलब क्या हो गया, कन्हारी और मटासी का मिक्सचर, जिसमें कन्हारी ज्यादा होगा। ठीक, तो ये वाला जो क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तीन, इसको बनाने के लिए मैंने कुछ यहाँ पे ड्रॉ किया हुआ है। ठीक है, तो ये हम देख सकते हैं यहाँ पर ये सॉइल पार्टिकल्स के बारे में। ठीक है, तो ये मैंने यहाँ पे सॉइल पार्टिकल के बारे में बताया हुआ है कि सैंड, सिल्ट एंड क्ले, तीन सॉइल पार्टिकल हमने देखा था, जिसमें अगर साइज की बात करूं तो सैंड बिगर होगा as compare to silt and silt is bigger than clay, correct. तो यहाँ पर जिसमें सैंड ज़्यादा होगा उसमें पोर्स ज़्यादा बड़े होंगे एंड पोर्स ज़्यादा बड़े होने के कारण उसमें लार्ज पोर्स होने के कारण वाटर होल्डिंग कैपेसिटी कम होगी। सिल्ट उससे छोटा होगा, वाटर होल्डिंग कैपेसिटी अच्छा होगा एंड उसमें एरेशन यानी कि वायु का आवागमन भी होगा। ठीक, साथ में अगर मैं क्ले की बात करूं तो क्ले जिस प्रकार से घर में हम आटे को पानी डाल के गूंथते हैं और लास्ट में चिपचिपा हो जाता है, उसी प्रकार से क्ले होगा। अर्थात जिस मिट्टी में क्ले की मात्रा ज़्यादा होगी, जिस मिट्टी में क्ले की मात्रा ज़्यादा होगी वह मिट्टी जो होगी वह चिपचिपी होगी और उसमें एरेशन ठीक से नहीं होगा, लेकिन उसमें पानी यानी वाटर होल्डिंग कैपेसिटी बढ़ जाएगी। दैट्स वाई अगर मैं बात करूं काली मिट्टी, लाल दोमट मिट्टी, लाल पीली मिट्टी, लाल रेतीली मिट्टी और लेटेराइट मिट्टी। तो आप ध्यान रखेंगे ये जो मेरी लाल दोमट मिट्टी है, ठीक, ये जो मेरी लाल दोमट मिट्टी है इसे मैं बोलता हूँ सैंडी लोम। क्या बोला जाता है इसे? इसे सैंडी लोम बोला जाता है। और काली मिट्टी को बोला जाता है क्ले लोम सॉइल बोला जाता है, ठीक। बाकी ये आपको लेटेराइट मिट्टी पता है, ये लाल रेतीली मिट्टी पता है, और ये लाल पीली मिट्टी। लाल पीली मिट्टी यानी कि आपकी हो जाएगी रेड येलो सॉइल, लाल रेतीली मिट्टी मतलब रेड सैंडी सॉइल, और लेटेराइट मिट्टी मतलब भाटा मिट्टी हम बोल सकते हैं या मुर्मी मिट्टी बोल सकते हैं, ठीक। तो ये जो लाल दोमट एवं काली मिट्टी है इनमें, इसमें ज़्यादा क्ले होगा एज कंपेयर टू लाल मिट्टी, करेक्ट। तो इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे। तो ध्यान रखेंगे उत्पादन क्षमता की अगर बात होती है तो उत्पादन क्षमता जो होगी वह काली मिट्टी में, उसका लाल दोमट मिट्टी में, लाल पीली मिट्टी में, ये क्रम है। ये क्वेश्चन को डील करने के लिए, क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए जितना हो सकता था उस हिसाब से मैंने इसको बाइफर्केट किया ताकि आप लोग इन चीज़ों को आसानी से एब्जॉर्ब करें और आगे इसे कंटिन्यू करें, ठीक। चलिए तो क्वेश्चन में देखते हैं मटासी मिट्टी। सबको पता है मटासी मिट्टी जो होता है लाल पीली मिट्टी होती है और ये बहुत ही ज़्यादा एरिया में फैली होती है, यानी फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट, यानी मटासी का जो हो जाएगा सर्वाधिक क्षेत्र में विस्तारित, यानी कि दो। भाटा मिट्टी, भाटा मिट्टी जो होगा ये बागवानी फसलों के लिए उपयुक्त होती है। तो ध्यान रखेंगे जो मेरी लेटेराइट मृदा होती है, ठीक, तो लेटेराइट मृदा में इसमें सैंड की मात्रा, किसकी, सैंड की मात्रा ज़्यादा होती है और इसमें पानी यानी वाटर एब्जॉर्प्शन ज़्यादा नहीं होता, वाटर एब्जॉर्प्शन नहीं होता, सैंड की मात्रा ज़्यादा होती है। और ये जो लेटेराइट मिट्टी होती है इस यह ज़्यादा उपजाऊ नहीं होती, क्योंकि लेटेराइट मिट्टी का जो फॉर्मेशन होता है वो ऐसे जगह पर होता है जहाँ पर पानी की अधिकता होती है। लेट्स सी, अगर मैं ये बोलूँ ये मिट्टी है, ठीक, यहाँ पर बहुत ही ज़्यादा क्या हो रही है, पानी गिर रही है। ध्यान रखेंगे पानी जब यहाँ पे ज़्यादा गिर रही है यानी कि कौन सा प्लेस हो गया वो आर्द्र, ठीक, या वेट एरिया की बात करूँ जहाँ पर वेट एरिया या आर्द्र पोर्शन होगा वहाँ पर पानी की मात्रा ज़्यादा होगी और पानी की मात्रा ज़्यादा होने के कारण जो ऊपरी सतह पर जो ह्यूमस कंटेंट एवं जो मिनरल्स होंगे वह मिट्टी के निचली सतह पर आ जाएगी और जब मिट्टी के निचली सतह पर आ जाएगी तो ऊपर में केवल एल्युमिनियम एंड आयरन की मात्रा ही बचती है जो मिट्टी को अनउपजाऊ, अनउपजाऊ बना देती है, ठीक, क्योंकि उपजाऊ या उप-, उत्पादन जो क्षमता बढ़ाने वाले जो मटेरियल्स हैं वो पानी के साथ तो अंदर आ गए हैं, ठीक, यानी कि जो आर्द्र होगा, जो आर्द्र वाला प्लेस होगा जहां पर वेट होगा वहां पर जो वाष्पीकरण होगा, ध्यान रखेंगे वहां पर जो वाष्पीकरण होगा वह कम होगा एज कंपेयर टू रेनफॉल, ठीक, यानी कि रेनफॉल ज़्यादा होगा, वाष्पीकरण कम होगा। क्योंकि वाष्पीकरण से क्या होगा कि पानी जब ऊपर आएगा तो मिनरल को ऊपर लेके आएगा, लेकिन यहाँ पर पॉसिबल नहीं है क्योंकि पानी ज़्यादा गिर रहा है, ठीक। बट इसके अपोजिट जहाँ पे शुष्क होगा या तो जो ड्राई क्लाइमेट होगा वहाँ पर जस्ट अपोजिट हो जाएगा, यानी कि evaporation is greater than rainfall, ठीक। बहुत बड़ी रचना है, इसको समझने के लिए थोड़ा ध्यान से देखें इस वीडियो को, ठीक, क्योंकि बहुत सारे इसमें कॉन्सेप्ट्स फंसे हुए हैं एक दूसरे के साथ। होप सो कि आपको ये चीज़ें समझ में आ रही होंगी। एक टाइम लिमिट भी होता है जिसमें मेरे को इसको समझाना है, ठीक। चलिए, तो ध्यान हो गया। तो हमने बात किया सिर्फ और सिर्फ भाटा, मुर्मी या लेटराइट मिट्टी की। लेटराइट मिट्टी का फॉर्मेशन लीचिंग के द्वारा होगा। लीचिंग वह प्रक्रिया है जिसमें अधिक बारिश होने के कारण जो मिट्टी के ऊपर जो फर्टाइल मटेरियल होते हैं या जो जीवाश्म या ह्यूमस होते हैं वह मिनरल सारे नीचे चले जाते हैं, जिसके कारण ऊपर में आयरन और एल्युमिनियम केवल और केवल यही बचा होता है, और जो मिट्टी को अनुत्पादकता या अनुपजाऊ प्रकृति क्या करते हैं, प्रदान करते हैं, ठीक। इसलिए लेटराइट मिट्टी में फसल ज़्यादा नहीं होता। इसमें मोटे आवाज यानी बागवानी के फसलें यानी कि बागवानी, चाय, आलू, ये सारी चीज़ें उगाई जाती हैं। इसलिए जशपुर वाला जो क्षेत्र है वहाँ पर हमें लेटराइट मिट्टी की अधिकता होती है, जैसे कि मैंने थोड़ी देर पहले आपको बताया था। और वहाँ पर आपको क्या मिलेगा, लेटराइट मिट्टी में बागवानी फसल उगाए जाते हैं। तो भाटा मिट्टी आपकी बागवानी फसलों के लिए उपयुक्त है। कन्हार मिट्टी जो है फोर्थ भर्री और मटासी का मिश्रण आएगा क्या? नहीं। सर्वाधिक जल धारण क्षमता कन्हार मिट्टी यानी कि आपकी काली मिट्टी, ठीक। काली मिट्टी मतलब क्ले की मात्रा ज़्यादा, और क्ले की मात्रा ज़्यादा मतलब उसमें वाटर जाएगा लेकिन निकल नहीं पाएगा, यानी कि उसमें पोर्स बहुत ही कम होंगे, तो पानी को होल्ड करके वो रखेगा, ठीक। डोरसा मैंने आपको बताया था भर्री और मटासी, भर्री का मतलब आप, अ, यहाँ पे वो ले सकते हैं, ठीक है, कन्हारी मिट्टी, ठीक। तो यहाँ पर option number A, question number three का option number A two three one four सही होगा। क्वेश्चन नंबर फोर, निम्नलिखित में से किसकी उपस्थिति के कारण मिट्टी का रंग पीला होता है? The colour of the soil becomes yellow due to the presence of which among the following. बताएं क्या होगा इसका जो आंसर होगा वह होगा आपका फेरस ऑक्साइड की फेरिक ऑक्साइड। इसका जो आंसर होगा वह होगा आपका फेरिक ऑक्साइड। ध्यान देंगे, फेरिक ऑक्साइड के कारण मिट्टी का रंग क्या होता है, पीला होता है। याद रखेंगे फेरिक ऑक्साइड, इसका जो फॉर्मूला है वह है F E three O four, और फेरस ऑक्साइड इसका जो फॉर्मूला है वो है F E two O three. Ferrous oxide के कारण मिट्टी का रंग रेड होगा और फेरिक ऑक्साइड के कारण मिट्टी का रंग येलो होगा। और इसी के साथ एक और ध्यान रखेंगे, आगे क्वेश्चन में आएगा कि फेरिक टाइटेनियम, फेरिक टाइटेनियम के कारण मिट्टी का रंग काला होता है। तो काला, पीला और लाल, ठीक। तो फेरिक टाइटेनियम जो होता है वो काला कलर देगा, यानी कि black colour provide soil by ferric titanium. Ferrous oxide के कारण आपका रेड कलर। तो इसका आंसर होगा आपका डी, फेरिक ऑक्साइड, यानी कि क्वेश्चन नंबर चार का आंसर होगा डी। क्वेश्चन नंबर पांच, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। पहला, कन्हारी मिट्टी में नाइट्रोजन तथा फास्फोरस प्रचुर मात्रा में उपस्थित होते हैं। जिस प्रकार से मैंने बताया उत्पादन क्षमता की फर्टिलिटी उधर मैक्सिमम होगी तो काली मिट्टी में होगी, ठीक। और वो काली मिट्टी जो जहां होगी, जहां शुष्क होगा, जहां, अ, वेदर ड्राई होगा, वेदर अगर ड्राई होगा तो वहां पर क्या होगा, पानी जो गिरेगा वो वाष्पीकृत होके पूरा निकल जाएगा, यानी कि वहां पर कैपिलरी का प्रोसेस होगा। याद रखेंगे यहां पर आपको लीचिंग का प्रोसेस दिखता है और काली मिट्टी में आपको कैपिलरी या केशिकत्व का प्रोसेस दिखेगा। केशिकत्व का मतलब यह होता है जब, जब मिट्टी के सरंध्रों में या मिट्टी के पोर्स में जो पानी है वाष्पीकरण के द्वारा ऊपर आती है और ऊपर आने के साथ ही साथ वो कुछ मिनरल्स को भी कहाँ पर ले आती है, ऊपरी लेयर पे ले आती है, उसे केशिकत्व कहते हैं। और जब पानी, पानी अपने साथ ऊपर में जो उपस्थित मिनरल उसे नीचे ले जाती है तो उसे हम बोलते हैं लीचिंग, करेक्ट। तो ये दोनों बात को आप ध्यान रखें। तो लेटेराइट के साथ लीचिंग को ऐड करें, काली मिट्टी के साथ केशिकत्व को ऐड करें, और ये दो बीच की है लाल दोमट, लाल पीली एंड लाल रेतीली, इसको अलग से देखिए कि कैसे हो रही है, इन दोनों के बीच की ही प्रोसेस हो रही है। एक्चुअली ओवरऑल जो होता है, जो dry deciduous forest and wet deciduous forest जो ये मिड सेंट्रल इंडिया में पाया जाता है, जिसमें छत्तीसगढ़ वाला भी क्षेत्र आता है, जहाँ उष्णकटिबंधीय वन भी पाए जाते हैं, साथ ही साथ उसे मानसूनी वन भी कहा जाता है। यहाँ पर मैक्सिमम लाल मिट्टी की प्राप्ति होती है, इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन नंबर फाइव में पहला, कन्हारी मिट्टी में नाइट्रोजन तथा फास्फोरस प्रचुर मात्रा में पाया जाता है, ठीक है। दूसरा, कन्हारी मिट्टी की प्रवृत्ति अम्लीय होती है। तीसरा, काली मिट्टी बेसाल्ट युक्त चट्टानों के ऋतु चरण का परिणाम है। तो याद रखेंगे कन्हारी मिट्टी की प्रवृत्ति अम्लीय होती है, यह स्टेटमेंट गलत है, ठीक। वैसे भी मैंने यहाँ पे लिख दिया है कन्हारी मिट्टी की प्रवृत्ति जो होती है सेवन पॉइंट सिक्स होगी। तो चलो अम्लीय एंड, अ, इस वाले पोर्शन को हम थोड़ा समझ लेते हैं, ठीक। अम्लीय एवं क्षारीय प्रवृत्ति, करेक्ट। तो ध्यान रखेंगे कि यहाँ पर अम्लीय एवं क्षारीयता जो होती है ये वाटर पे बेस्ड होती है, यानी किस प्रकार से वहाँ पानी गिर रहा है, जो हमारा वाटरफॉल होगा, ठीक, यानी कि जो हमारा रेनफॉल होता है उसकी जो प्रकृति होगी, उसकी जो विशेषता होती है वह होती है एसिड, ठीक, यानी कि जो रेनफॉल होगा, ठीक, जो रेनफॉल होता है उसकी प्रकृति होती है अम्लीय, ठीक है, और उसके संपर्क में जो मिट्टियां ज़्यादा आएंगी उनकी प्रकृति भी हमें अम्लीय देखने को मिलती है, करेक्ट। तो ये पहला फैक्टर हुआ उसको डिसाइड करने का। ऐसे बहुत सारे फैक्टर्स होते हैं जो उसकी अम्लीयता एवं क्षारीयता को डिसाइड करते हैं। तो जो काली मिट्टी होती है वह जो होगी वह होगी आपके क्षारीय प्रकृति की, ठीक, और जो लेटेराइट मिट्टी होगी वह होगी आपकी अम्लीय प्रकृति की। तभी मैंने यहाँ पर लेटेराइट में जो पीएच मान लिखा है वो 5.2 लिखा है और कन्हारी में मैंने यहाँ पे 7.6 लिखा है। आपको पता है कि अम्लीय वहां पर होगा जहां पर रेनफॉल ज़्यादा होगा एज कंपेयर टू इवोपोरेशन, और क्षारीय वहां पर होगा जहां पर रेनफॉल कम होगा एज कंपेयर टू इवोपोरेशन, ठीक, यानी रेनफॉल ज़्यादा एज कंपेयर टू रेनफॉल, ठीक, इवोपोरेशन ज़्यादा रेनफॉल से, और लेटेराइट वहां पर जहां पर रेनफॉल ज़्यादा होगा इवोपोरेशन से। इस तरह से इसको ध्यान रखें, ठीक। तो कन्हारी मिट्टी की प्रकृति या प्रवृत्ति अम्लीय होती है, गलत है। काली मिट्टी बेसाल्ट युक्त आग्नेय चट्टानों के ऋतु चरण का परिणाम है, बिल्कुल सत्य है। देखिए आप सबको पता है कि जो बेसाल्ट चट्टानें होती हैं इनका निर्माण जो हुआ वो कड़प्पा चट्टान, गोंडवाना चट्टान के बाद हुआ।
ठीक। इवन, अ, आग्नेय चट्टान के बाद भी होता है। हम सबको पता है कि जो आर्कियन चट्टानें होती हैं, आर्कियन रॉक्स होती हैं, that's form by the volcanic eruption, ठीक। बट वो उस समय हुआ जिस समय, अ, पूरे पृथ्वी पर लाइफ नहीं थी, ठीक। साथ ही साथ ध्यान रखेंगे काली मिट्टी जो बेसाल्ट युक्त आग्नेय चट्टान की बात कर रहा है, तो इस समय जीवन की उत्पत्ति हो चुकी थी, जीव जंतु आ चुके थे, पेड़ पौधे उग चुके थे, ठीक है। और उसी समय यहाँ पे एक वोल्केनिक इरप्शन हो जाता है और वोल्केनिक इरप्शन के थ्रू यहाँ पर ज्वालामुखी चट्टानों का निर्माण होता है, यानी कि बेसाल्टिक चट्टानों का निर्माण होता है। और वही जो बेसाल्टिक चट्टान आज फैली हुई है वो दक्कन क्षेत्र में फैली हुई है, इसलिए उसे दक्कन चट्टान भी कहा जाता है, ठीक है। तो जो बेसाल्ट युक्त आग्नेय चट्टान होती है उनके ऋतु चरण के द्वारा काली मिट्टी, डेन्यूडेशन के प्रोसेस के थ्रू काली मिट्टी होगी, काली मिट्टी का निर्माण होता है जिसे हम रेगुड़ भी बोलते हैं। रेगुड़ के साथ भर्री भी बोला जाएगा, कपासी भी बोला जाएगा, इन कॉटन सॉइल भी बोला जाता है, ठीक। चलिए, तो क्वेश्चन नंबर फाइव का जो आंसर होगा वह होगा सी, वन और तीन, ठीक, यानी एक और तीन। क्वेश्चन नंबर सिक्स में चलते हैं, निम्नलिखित में से कन्हार मिट्टी किन किन फसलों के लिए उपयुक्त मानी जाएगी? चलिए, मतलब कन्हारी मिट्टी उनके लिए उपयुक्त मानी जाएगी जहां पे वर्षा की मात्रा कम है, ठीक, जहां पे वर्षा कम हो रहा है, क्योंकि कन्हारी मिट्टी जो है इसकी वाटर होल्डिंग कैपेसिटी बहुत ज़्यादा है, यानी कि अगर एक बार इसके पास ये वाटर एब्जॉर्ब करेगी तो ये काफ़ी लॉन्ग टर्म के लिए उस वाटर को एब्जॉर्ब करके रखेगी, ठीक, यानी कि इसकी उत्पादकता बढ़ सकती है और ये उसको, अ, अ, प्लांट्स के ग्रोथ के लिए भी ये सपोर्ट करेगा, ठीक है। तो यानी कि रबी फसल जो होंगे, रबी फसल में बरसात नहीं होती, लेकिन ये अपने पानी को स्टोर करके रखेगी क्योंकि इसकी वाटर होल्डिंग कैपेसिटी ज़्यादा होती है और इसमें इवोपरेशन थोड़ा कम होगा क्योंकि इसमें जो क्ले की मात्रा है वह पानी को बाहर निकलने नहीं देगा, ठीक। तो रबी की फसलों के लिए उपयुक्त होगी, ध्यान रखेंगे। तो रबी की फसल कौन-कौन सी है? चना है, कपास है, सोयाबीन है, उपयुक्त सभी। तो क्वेश्चन नंबर सिक्स का जो आंसर आएगा, आंसर आएगा डी, कंप्लीटली, ठीक। तो जिस तरह से मैंने बताया था मैकल रेंज, मैकल रेंज के बाद बेमेतरा, बेमेतरा के बाद इधर थोड़ा सा रायपुर, महासमुंद, गरियाबंद वाला बेंड, ये काली मिट्टी का एक पूरा क्षेत्र आपको देखने को मिलेगा। फिर क्वेश्चन नंबर सेवन, प्रदेश में किस मिट्टी का विस्तार क्रम क्षेत्रफल के आधार पर दूसरा है? कौन सी मिट्टी है बताइए? पहली मिट्टी है <clears throat> लाल पीली मिट्टी, ठीक, दूसरी है कन्हारी मिट्टी, लेटेराइट मिट्टी, फिर लाल रेतीली मिट्टी। बोल रहा है छत्तीसगढ़ प्रदेश में किस मिट्टी का विस्तार क्रम क्षेत्रफल के आधार पर दूसरा है? तो याद रखेंगे पहली मिट्टी मैंने बताया था लाल पीली मिट्टी, दूसरी मेरे मैंने बताया था आपको लाल रेतीली मिट्टी, और तीसरी मैंने बताया था आपको लाल दोमट मिट्टी, इस बीच वाला ही है, ठीक।
लाल पीली फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट, ये आपका बताया था ट्वेंटी फाइव से थर्टी परसेंट, और ये बताया था लगभग नाइन टू टेन परसेंट, यही हमने डिस्कस किया था। तो लाल पीली मिट्टी सबसे ज़्यादा है, दूसरे क्रम में आएगा लाल रेतीली मिट्टी, यानी इसका आंसर जो होगा वो होगा आंसर डी, लाल रेतीली मिट्टी। ठीक, बाकी लेटराइट मिट्टी को क्या बोलेंगे? भाटा मुर्मी मिट्टी बोला जाएगा। लेटराइट मिट्टी क्या है मेरा? अम्लीय है। किसमें प्रयोग होगा? भवन निर्माण में, साथ ही बागवानी फसलों में भी। चलिए निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। काली मिट्टी का पीएच मान सात से आठ होगा, जैसे कि मैंने डिस्कस किया सेवन पॉइंट सिक्स, बिल्कुल सही। मिट्टी का लाल रंग फेरस ऑक्साइड की उपस्थिति के कारण होता है, क्या यह सही है? हमने डिस्कस किया था फेरस ऑक्साइड के कारण लाल रंग, फेरिक ऑक्साइड के कारण पीला रंग और फेरिक टाइटेनियम के कारण काला रंग होगा। तो ये क्या होगा आपका? बिल्कुल सत्य। लाल रेतीली मिट्टी की प्रकृति क्षारीय होती है, क्या लगता है ये सही होगा? तो लाल रेतीली मिट्टी की प्रकृति क्षारीय होगी। देखो अम्लीयता एवं क्षारीयता की बात किया मैंने यहाँ पे, ठीक। क्षारीय प्रकृति इस ओर बढ़ेगी और अम्लीय प्रकृति इस ओर बढ़ेगी, यानी कि ये जो लाल पीली मिट्टी है ये कभी 6.8 और कभी 8.8, ध्यान रखेंगे भैया, है ना। तो लाल पीली मिट्टी एक ऐसी मिट्टी है जो दोनों प्रकृति शो करने वाली है, इस चीज को बस ध्यान रखेंगे। लाल पीली मिट्टी ऐसी है जो दोनों प्रकृति शो करेगी, बाकी इसके इधर क्षारीय मिट्टी इधर अम्लीय मिट्टी, ध्यान रख लो आप याद करने के लिए। तो लेटेराइट लाल रेतीली ये अम्लीय मिट्टी होगी, याद रखेंगे आप। लाल रेतीली मिट्टी अम्लीय मिट्टी क्यों? क्योंकि पार्टिकल भी आप देखिए ना, सैंड पार्टिकल इसमें सबसे ज्यादा होगा। इसमें तो सैंड पार्टिकल क्या, इसमें तो मुरुम के आधार पर होता है वो, ठीक। लेटेराइट मिट्टी जो होगा वो एक मुर्मी मिट्टी भी बोला जाता है, क्योंकि इसमें मुरुम जैसे पार्टिकल होंगे, यानी कि सैंड से भी बड़े पार्टिकल इसमें आ जाते हैं, ठीक। चलिए, तो लाल रेतीली मिट्टी की प्रकृति क्षारीय होगी, बिल्कुल गलत। लाल रेतीली मिट्टी की प्रकृति अम्लीय होगी, तो इसका आंसर होगा B one and two. Question number nine, निम्नलिखित में से किस मिट्टी में सर्वाधिक जल धारण करने की क्षमता पाई जाती है? बताइए क्या होना चाहिए। इसका जो आंसर होगा क्वेश्चन नंबर नाइन का सी, काली मिट्टी। लाल पीली मिट्टी का कौन से, अगर वो क्वेश्चन पूछे कि सबसे ज्यादा कौन सी है, काली मिट्टी। काली मिट्टी के बाद क्या आ जाएगी आपकी? लाल दोमट है क्या इसमें? नहीं है। फिर लाल पीली मिट्टी है, फिर लाल रेतीली मिट्टी आएगी, फिर लेटेराइट मिट्टी आएगी। यानी कि जल धारण क्षमता भी इस आधार पर है, क्योंकि पार्टिकल बेस्ड है, ठीक। क्ले इधर ज्यादा होगा, सैंड इधर ज्यादा होगा, आपको क्लियर हो गया होगा, ठीक। निम्नलिखित में से किस मिट्टी में जल धारण करने की क्षमता सबसे कम होने वाली है? अगर मैं ऑप्शन में जाऊं, ठीक, अगर मैं ऑप्शंस में देखूं तो काली मिट्टी, लाल दोमट मिट्टी, लाल पीली मिट्टी, लाल रेतीली मिट्टी और लेटेराइट मिट्टी। तो सबसे ज़्यादा काली मिट्टी में होगा, उससे कम लाल पीली मिट्टी, ठीक है, फिर लाल दोमट मिट्टी, ठीक है, लाल रेतीली मिट्टी। तो ऑप्शन होगा इसका लाल रेतीली मिट्टी, यानी ऑप्शंस होगा बी। क्योंकि अगर मैं लाल पीली मिट्टी को छोड़ दूं, लाल दोमट और लाल रेतीली की बात करूं तो लाल दोमट में सैंड होता है बट विद द लोम, ठीक, इसमें क्ले की मात्रा याद रखेंगे, अगर क्वेश्चन है दोनों में से क्ले की मात्रा किसमें ज्यादा होगा, क्ले मतलब शॉर्ट पार्टिकल, तो लगभग लगभग 50 टू 55% जो क्ले होते हैं वो काली मिट्टी में होंगे और 20 से लेकर 30% जो क्ले की मात्रा होती है वो लाल दोमट मिट्टी में होती है। इस चीज़ को आप लोग ध्यान रखेंगे। ठीक, चलिए तो इस क्वेश्चन नंबर 10 का जो आंसर होगा वह होगा लाल रेतीली मिट्टी। कई बुक्स में ये लाल दोमट मिट्टी दिया है, बट इस क्रम के आधार पर अगर आप लॉजिकली इसे सोचें तो लाल रेतीली मिट्टी ही होगा इसका आंसर बी। क्वेश्चन नंबर 11, निम्नलिखित में से प्रदेश में बगानी फसल हेतु कौन सी मिट्टी सर्वाधिक उपयुक्त है? सबको पता है बगानी फसल के लिए लेटराइट मिट्टी। क्यों? क्योंकि लेटराइट मिट्टी वाटर होल्डिंग कैपेसिटी नहीं है, वाटर होल्डिंग कैपेसिटी नहीं है तो इसे वाटर कंजर्व करके नहीं रख पाएगा, साथ ही इसकी प्रकृति अम्लीय भी होती है। ठीक, तो ये होगा आंसर डी, लेटराइट मिट्टी, करेक्ट। फिर नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस मिट्टी की प्रकृति अम्लीय तथा क्षारीय दोनों होती है? मैंने अभी बताया आपको, अम्लीय एवं क्षारीय प्रकृति दोनों होगी किसकी? आपकी लाल पीली मिट्टी की, यानी इसकी प्रकृति अम्लीय भी होगी, इसकी प्रकृति क्षारीय भी होगी। क्वेश्चन नंबर 12 का जो आंसर होगा वह होगा आंसर डी, लाल पीली मिट्टी। लेटराइट मिट्टी की क्या होगी? अम्लीय। लाल रेतीली मिट्टी की क्या होनी चाहिए? अम्लीय। काली मिट्टी क्या होगी? क्षारीय। और लाल पीली मिट्टी की दोनों होगी। तभी मैंने बताया यहाँ पे जो पीएच मान होगा 6.8 से लेकर 8.8 तक। ठीक, चलिए लेटराइट मिट्टी आपकी किसी न किसी बुक्स में यहाँ पर वो लिखा हुआ है क्षारीय है, लेकिन ध्यान रखेंगे ये अम्लीय होगा, पानी के ज़्यादा कांटेक्ट में आता है और पानी या जो रेनफॉल होती है उसकी जो प्रकृति होती है वो अम्लीय होती है विभिन्न गैसों के कारण। ठीक, चलिए छत्तीसगढ़ की मिट्टी और कृषि उत्पाद सही जोड़ा नहीं है। लेटराइट मिट्टी कोदो कुटकी, ठीक, मोटे अनाज। कन्हारी मिट्टी सोयाबीन, जैसे मैंने बताया रबी की फसल के लिए, दलहन तिलहन फसलों के लिए आपकी कन्हारी मिट्टी आवश्यक होगी, जहां पर ज़्यादा पानी की रिक्वायरमेंट नहीं, या तो रबी फसल हम बोल सकते हैं तो कन्हारी मिट्टी सही है। फिर हम बात करते हैं मटासी मिट्टी। मटासी मिट्टी में गेहूं अलसी की फसल। कछारी मिट्टी, कछारी मिट्टी मतलब आप ध्यान रखेंगे, अभी मैं बात करूंगा उसमें मिट्टी यानी कछारी, यानी कछार मतलब नदी के किनारे पाया जाने वाला साग सब्जी। आपको पता है कि नदियों के किनारे साग सब्जी छत्तीसगढ़ में काफ़ी जगह पे उगाया जाता है, तो कछारी मिट्टी साग सब्जी बिल्कुल सही है। मटासी मिट्टी गेहूं अलसी की फसल, ध्यान रखेंगे मटासी मिट्टी जो कि लाल पीली मिट्टी है, जो कि खरीफ की फसलों के लिए महत्वपूर्ण है। ठीक, क्योंकि मटासी मिट्टी जो होगी उसमें वाटर होल्डिंग कैपेसिटी कम होगी, वाटर होल्डिंग कैपेसिटी कम होगी तो पानी की मात्रा ज़्यादा लगेगी, और पानी की मात्रा अगर ज़्यादा लगेगी तो ये उपयुक्त मिट्टी किस फसलों के लिए उपयुक्त होगी? उन फसलों के लिए जो बरसात में होते हैं, क्योंकि बरसात में पानी ऑलरेडी भगवान दे ही देते हैं। ठीक है, चलिए तो इसका आंसर होगा सी, मटासी मिट्टी गेहूं अलसी की फसल। क्वेश्चन नंबर 14, असत्य बताएं। क्या बताना है? असत्य। चलिए ये भी हमने पहले डिस्कस किया हुआ था। लेट्स सी, दोरशा कन्हार और मटासी के मध्य की चिकनी मिट्टी है, ठीक है।
कछारी मिट्टी में गाद और जैव पदार्थ की अधिकता होती है, बिल्कुल सही। नदी के द्वारा जो मिट्टियां बहा के लेके आई जा रही हैं उनमें गाद और कछार दोनों होंगी, इसलिए इसमें जैव पदार्थ की अधिकता होगी, इसलिए उपजाऊ भी होती है, इसलिए इसको सब्जी या भाजी या जो भी फसल होते हैं उसके लिए इसको उपयोग करता, करा जाता है। या नदियों के किनारे जो मिट्टियाँ आ जाती हैं, नदियों के बहाव, क्योंकि जब नदियाँ बहती हैं तो जिस प्रकार से मानव के जीवन में तीन प्रकार से उनकी अवस्था होती है, ठीक, बाल्यावस्था, युवावस्था और प्रौढ़ावस्था, उसी तरह से नदियों में, उसी तरह नदियों के भी उम्र के तीन पड़ाव होते हैं, बाल्यावस्था, युवावस्था और प्रौढ़ावस्था, ठीक। तो जब नदियां बाल्यावस्था में निकलती हैं तो वो किसी भी रुकावट को देखकर अपना डायरेक्शन बदल देती हैं, लेकिन जब वो युवा अवस्था में आती हैं और उसके साथ बहुत सी ट्रिब्यूटरी जब जुड़ जाती हैं तब उनको पावर मिल जाता है, उनमें ताकत आ जाती है और वो काटते हुए चलती हैं। और जब वो प्रौढ़ावस्था में आती हैं तो पुनः वो अपने डायरेक्शन यानी उनमें ताकत कम हो जाता है और अपना डायरेक्शन चेंज करती जाती हैं। तो जब जब उसने अपना डायरेक्शन चेंज किया, और मैक्सिमम ये गाद और कछार वाला जो, अ, कॉन्सेप्ट होता है वो मिट्टियों में, अ, मिट्टियों में नदियों के प्रौढ़ावस्था में ही इसका निर्माण होगा, क्योंकि मिट्टी जब बूढ़ी हो जाती है, जब मिट्टी, अ, मिट्टी जब एज हो जाती है, उसकी, अ, एज काफ़ी ज़्यादा हो जाएगी, तब वो टर्न आउट करेगी। वो किसी को तोड़ने या किसी पत्थर को काटने या किसी घाटी के निर्माण में, घाटी में अपना रास्ता बनाने में के पक्ष में नहीं रहेगी। तो वो क्या करेगी, जो चीज़ों को लेके आ रही है उनको एक जगह वो क्या करेगी, साइड करेगी, और साइड करने का तो अपना डायरेक्शन चेंज करके वो निकल जाएगी। तो इससे जो मिट्टियों का निर्माण होता है वो कछारी मिट्टी और भी बहुत सारी नदियों के किनारे पाए जाने वाली मिट्टियों का निर्माण होता है, जो कभी-कभी एलुवियल सॉइल भी बोलते हैं। एक आप लोगों ने सुना होगा जलोढ़ मिट्टी, ठीक। जलोढ़ मिट्टी का मतलब <clears throat> जो होगा वो जल को ओढ़ के चलने वाली मिट्टी, ध्यान रखेंगे। चलिए आगे बढ़ते हैं फिलहाल। तो कन्हारी मिट्टी आर्कियन शैल समूह के क्षरण से निर्मित होती है, बिल्कुल गलत है। कन्हारी मिट्टी जो होती है वह होती है किसके क्षरण से? वो होती है बेसाल्टिक चट्टानों के क्षरण से निर्मित होगी। आर्कियन चट्टान जब जीवन की उत्पत्ति नहीं थी और बेसाल्टिक चट्टान जब जीवन की उत्पत्ति होगी, रहने के लिए दोनों ज्वालामुखी के द्वारा, लेकिन बेसाल्टिक चट्टानों के द्वारा इसका निर्माण होगा, करेक्ट। और सी है लेटेराइट मिट्टी निक्षालन से निर्मित सीढ़ीनुमा खेती के लिए उपयुक्त होती है, बिल्कुल लेटेराइट जो मिट्टी होती है वह सीढ़ीनुमा खेती के लिए उपयुक्त होती है, क्योंकि यह पहाड़ों में पाई जाती है और पहाड़ों में सीढ़ीनुमा खेती ही उपयुक्त होती है। तो 14 का जो आंसर होगा, आंसर होगा डी, कन्हार मिट्टी आर्कियन शैल समूह के क्षरण से निर्मित होती है। क्वेश्चन नंबर 15, निम्नलिखित में से कौन सी जोड़ी सुमेलित नहीं है? दोरसा कन्हार एवं मटासी मिट्टियों का मिश्रण है, बिल्कुल सत्य। कछारी मिट्टी लवण जल युक्त पदार्थ बिल्कुल सही। पहाड़ी मिट्टी भाटा तथा टिकरा मिट्टियों का मिश्रण सही है। कन्हार मोटे कंकड़ युक्त ढलानी मिट्टी है, गलत है, क्योंकि कन्हारी मिट्टी जो होती है वह काली मिट्टी होती है और काली मिट्टी बहुत ज़्यादा उपजाऊ है और ये कंकड़ नहीं होते इसमें, इसमें चिकनी मिट्टी होती है कि क्ले यानी मृत्तिका, ठीक है, यानी कि बहुत ही महीन पार्टिकल्स होते हैं और सैंड टूटकर सिल्ट और सिल्ट टूटकर क्ले का निर्माण होते हैं। तो ये कंकड़ युक्त नहीं होगा। अगर यहीं पर ऑप्शन दिया होता कि कन्हार को हटा के अगर वो लेटेराइट लिखता, लेटेराइट इक्वल टू मोटे कंकड़ युक्त ढलानी मिट्टी, ठीक, तब यह सत्य होता। लेकिन यहाँ कन्हारी बोला है, कन्हारी क्या होती है, चिकनी होती है, करेक्ट। तो यहाँ पर हो गया कन्हार मोटे कंकड़ युक्त ढलानी मिट्टी, तो ये वाला जो है असत्य है, तो 15 का डी। फिर आते हैं क्वेश्चन नंबर 16, असत्य कथन बताएं। जसपुर सामरी पाट लेटेराइट और लाल रेतीली मिट्टी के लिए जाना जाता है। छत्तीसगढ़ के मैदान में मटासी, कछारी, भर्री का संकेंद्रण है। भर्री मतलब काली मिट्टी, मैंने अभी थोड़ी देर पहले बताया था कि भर्री इस वाले एरिया में, राजनांदगांव, बेमेतरा और ये वाला एरिया, करेक्ट। लाल दोमट मिट्टी बस्तर की नदी घाटियों में पाया जाता है, जैसे कि मैंने आपको बताया। ये वाला जो पार्ट है, ठीक, ये वाला जो पार्ट है, यहाँ पर मुझे मिलेगा आपका कौन सा, लाल दोमट मिट्टी, करेक्ट होती बात। यहाँ पर आपको लाल दोमट मिट्टी मिलेगा, ठीक। और ये वाला जो भाग होगा, बीच का थोड़ा सा भाग, यहाँ पर काली मिट्टी हमें प्राप्त होती है, यानी कन्हारी मिट्टी। तो इसमें जो बात है, क्वेश्चन नंबर 16 का आंसर होगा डी, इनमें से कोई नहीं। तो क्वेश्चन नंबर 17 देखते हैं हम। क्वेश्चन नंबर 17 में है काप, पाल काप, पल्पर, ये किस प्रकार के मिट्टियों के उदाहरण है। तो ध्यान रखेंगे ये जो मिट्टियां हैं वो कछारी मिट्टियां, जैसे मैंने बताया जो कछारी मिट्टी होती है वो नदियों के किनारे पाई जाती हैं। इसमें गाद एवं जैव उत्पादकों की मात्रा सबसे ज़्यादा होगी। तो अभी जो मैं क्वेश्चन नंबर 17, क्वेश्चन नंबर 18 और क्वेश्चन नंबर 19 बताने वाला हूँ, इसमें ध्यान रखेंगे कि ये अलग प्रकार की मिट्टियां, that means इनके नाम अलग हैं, प्रॉपर्टी सेम होगी। इन तीनों क्वेश्चन को ध्यान रखेंगे आप। तो क्वेश्चन नंबर 17 में जो मिट्टी का प्रकार है काप, पाल, पाल काप एंड पल्पर कछार या कछारी मिट्टी के उदाहरण हैं। याद रखेंगे नदियों एवं सरोवरों के तट पर पाया जाता है, उद्यानिकी एवं बागवानी या साग सब्जी के लिए बहुत ही उपयुक्त है। उसके पश्चात देखेंगे क्वेश्चन नंबर 18। तो क्वेश्चन नंबर 18 का आ, गोदा छावर, छावर एंड बाहरा मिट्टी किस भौगोलिक खंड में सर्वाधिक विस्तारित है? ठीक, चलिए तो यहाँ से हम पहले समझते हैं कि हमने पूरे मिट्टी को डिवाइड किया था तीन भागों में, आप सबको पता है, ठीक है। पहला हमने देखा था नॉर्थ वाला एरिया, नॉर्थ के बाद हमने मिड देखा था, मिड के बाद हमने देखा था साउथ, ठीक। तो ये वाला जो भाग है इसमें हमको सबको पता है कि यहाँ का एक अलग बाइफर्केशन होगा और यहाँ का एक अलग बाइफर्केशन होगा, ठीक। अब ये वाला जो भाग है इसे ऊंचाई के आधार पर याद रखेंगे, ऊंचाई के आधार पर कभी-कभी मिट्टियों के बारे में पूछ लेता है, तो इस चीज़ को ध्यान रखेंगे। तो इस प्रकार से मैंने बनाया चार, ठीक है, तो यहाँ पर जो आ जाएगा आपका, यहाँ पर आ जाएगा आपका टिकरा, टिकरा के बाद आ जाएगा आपका छावर, छावर के बाद याद रखेंगे गोदा छावर, और ये याद रखेंगे बाहरा या बहरा। ठीक, तो इस प्रकार से हमने मिट्टियों को देखा। ठीक है, यानी कि टिकरा, छावर, गोदा छावर एंड बहरा। तो ये जो है, ये जो मिट्टियों का प्रकार है, ये कहाँ पर मिलेगा आपका? उत्तर छत्तीसगढ़ एवं मध्य छत्तीसगढ़ में बाइफर्केशन। अभी ध्यान रखिएगा इसको और बाइफर्केट मैं करने वाला हूँ, ठीक, इसमें और भी चीज़ों को हम जोड़ेंगे। उसके पश्चात मैं बात करता हूँ दक्षिण छत्तीसगढ़ के बारे में। ठीक, तो दक्षिण छत्तीसगढ़ की ऊंचाई वाले स्थान में जो मिट्टी मिलेगी उसे मैं बोलूँगा मरहान। क्या बोलूँगा मैं? मरहान बोलूँगा। और मरहान के बाद मैं बोलूँगा टिकरा। ठीक, टिकरा, टिकरा के बाद मैं बोलूँगा माल। ठीक है, और उसके बाद मैं बोलूँगा आपका गाभर। ये एक प्रकार से मिट्टियों का हमने क्या देखा, बाइफर्केशन देख लिया। ठीक है, चलिए इसके पश्चात जो हम लोगों ने मिट्टियां अभी तक पढ़ी, जैसे कि कौन-कौन सी मिट्टियां हमने देखा, एक भाटा मिट्टी देखा, भाटा मिट्टी के बाद हमने क्या देखा, यहाँ पर हम लोगों ने मटासी देखा, अब मटासी के बाद हम लोगों ने क्या देखा, कन्हार मिट्टी देखा। ठीक, तो ये इस क्रम में है, यानी कि अगर मैं बात करूं ऊंचाई में कौन सी मिट्टी होगी, भाटा मिट्टी, और भाटा मिट्टी के बाद जो मिट्टी बनेगी वो मटासी मिट्टी, और मटासी के बाद जो बनेगी कन्हारी मिट्टी। अगर मैं बात करूं उत्पादकता या फर्टिलिटी की, तो फर्टिलिटी सबसे ज़्यादा होगी आपकी किसकी, इसकी, यानी कन्हार, मटासी एंड भाटा। भाटा मतलब लेटेराइट, मटासी मतलब रेड एंड येलो, एंड कन्हार का मतलब होता है ब्लैक सॉइल। ठीक, तो यानी कि भाटा, मटासी और कन्हार में फर्टिलिटी इस क्रम में, यानी ये इसकी सबसे ज़्यादा फर्टिलिटी, फिर इस, इससे ये कम और इससे ये कम होगी। यहाँ तक बात क्लियर होता है। पार्टिकल आधार पर बात करूँ तो पार्टिकल जैसे अपोजिट होंगे। ठीक, और क्षारीय और अम्लीयता के आधार पर बात करूं तो ये वाला जो पोर्शन है ये होगा एसिड का और इधर वाला होगा बेस का, करेक्ट। अब इसी पे कंपेयर अगर इन तीनों प्रॉपर्टी को मैं यहाँ पे डाल दूं तो यहाँ पर भी ये चीज़ें आ सकती हैं। ठीक है, तो बहारा जो होगी इसकी फर्टिलिटी ज़्यादा होगी एज कंपेयर टू गोदा छावर, गोदा छावर की फर्टिलिटी ज़्यादा होगी एज कंपेयर टू छावर, और छावर की ये, क्योंकि आपको ध्यान रखना है कि मिट्टी जो सबसे ऊपरी परत में होगा वो थोड़ा रेतीली या थोड़ी मुरमी होगी, क्योंकि जो, अ, पानी या रेनफॉल के साथ जो फर्टाइल मटेरियल होंगे वो धीरे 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 नीचे चले जाते हैं। तो नीचे वाली जितनी मिट्टियाँ होंगी उसमें फर्टिलिटी मुझे ज़्यादा दिखेगी, सेम यहाँ पर भी दिखेगी। तो इस चीज़ को आप ध्यान रखेंगे कि ये वाला जो भाग है मेरा, ये वाला जो भाग है मेरा नॉर्थ प्लस मिड वाले पार्ट में ये मिट्टी आएंगी, और ये वाला जो भाग है वो आएगा साउथ छत्तीसगढ़ में। इस मिट्टियों के कुछ नाम है ऊंचाई के आधार पर, तो ध्यान रखेंगे टिकरा, छावर, गोदा छावर, बहारा इस क्रम में है। तो पूछ सकता है सबसे ज़्यादा ऊंचाई में टिकरा है, उससे कम में ये है। छावर के बाद कौन सा मिट्टी आता है तो वो बोला जाएगा गोदा छावर मिट्टी प्लेस्ड है।
तो इस तरीके से क्वेश्चन नंबर 18 का जो आंसर होगा, गोदा छावर छावर एवं बहारा मिट्टी किस भौगोलिक खंड में सर्वाधिक विस्तारित है, ये बोल रहा है। तो इसका आंसर है, आप ध्यान रखेंगे, जसपुर सांबरी पाट, यानी एक पहाड़ी प्रदेश है, तो यहाँ पर ये मिट्टियाँ क्या है, ज़्यादा विस्तारित है। इसका आंसर आप याद रखें, ठीक, क्योंकि यहाँ से ऑप्शन नंबर डी जो है वो तो कैंसिल हो जाता है, यहाँ पर ये बेल्ट नहीं आएगा, ठीक। चलिए, बस्तर के पठार में कौन सी मिट्टी सर्वाधिक पाई जाती है? तो इसमें क्वेश्चन है, पहले लेटेराइट बिल्कुल नहीं पाई जाएगी, ऑप्शन नंबर डी को गलत कर दो, लेटेराइट, क्योंकि लेटेराइट जसपुर सांबरी पार्ट में पाया जाएगा ज़्यादा से ज़्यादा। डोरसा मिट्टी, डोरसा मिट्टी किसका कॉम्बिनेशन है? डोरसा मिट्टी जो कॉम्बिनेशन है वह है कन्हारी का, कन्हारी इज ग्रेटर देन आपका मटासी, ध्यान रखेंगे। जब मैं डोरसा मिट्टी का मिक्सचर करता हूँ, डोरसा मिट्टी तो कन्हारी और मटासी मिट्टी से मिलकर बना हुआ है, यानी कन्हारी की मात्रा ज़्यादा और कन्हारी जो है वो मेरा क्षारी है, ठीक, क्षारी है मतलब कितना 7.6 के समथिंग पी पी एच है, यानी कि डोरसा मिट्टी का पी एच भी कितना आएगा 7.6, और कन्हारी और मटासी दोनों जो हैं वह छत्तीसगढ़ के कौन से वाले भाग में, north as well as mid वाले भाग में फैले हुए हैं, तो बस्तर में तो इसका नाम नहीं होता, ठीक, तो डोरसा कैंसिल। गोदा छावर छावर एंड बहारा, तो ये गोदा छावर छावर एंड बहारा वाली जो मिट्टियां हैं ये तो नॉर्थ एवं मध्य भाग में है, दक्षिण में है ही नहीं। तो दक्षिण में क्या आएगा आपका, आएगा टिकरा, मरहान, माल और गाबर, यानी क्वेश्चन नंबर 19 का जो आंसर होगा वह होगा सी, ठीक। चलिए क्वेश्चन नंबर 21 पे चलते हैं। क्वेश्चन नंबर 21 देख लेंगे आप, इसका जो आंसर होगा वह होगा 4 3 2 1, यानी आंसर सी होगा, ठीक है। तो इस प्रकार से हम लोगों ने क्वेश्चंस को देखा। इसमें आप ध्यान रखेंगे पीएच मान के बारे में, कौन सा पीएच क्या है, कौन सी मिट्टी क्षारीय है, कौन सी मिट्टी अम्लीय है। डोरसा मिट्टी के बारे में ध्यान रखें, डोरसा मिट्टी जो मिक्सअप होगी वो कन्हारी और मट्टासी के कारण होती है, और कन्हारी अपने आप में क्षारीय है, इसलिए डोरसा मिट्टी भी क्या होगी 7.6 पीएच के साथ ये क्षारीय मिट्टी या क्षारीय प्रकृति को प्रदर्शित करती है। साथ ही लेटेराइट मिट्टी की बात याद रखें, लेटेराइट जो होती है ये 5.5 इसका पीएच होता है, या इसे भाटा मिट्टी कहा जाता है। मटासी मिट्टी या, या 6.8 से लेकर 8 पॉइंट होता है, यानी क्षारीय और अम्लीय दोनों प्रकृति की होती है, ठीक। साथ ही साथ याद रखें कन्हारी मिट्टी, कन्हारी मिट्टी जो होती है वो काली मिट्टी होती है, जिसका जो पीएच होता है वो 7.6 के लगभग होता है, और 7.6 के साथ ये क्षारी प्रकृति प्रदर्शित करती है। इस प्रकार से हम लोगों ने छत्तीसगढ़ के मिट्टी वाला टॉपिक देखा और इसमें आशा करता हूँ शायद आप लोगों को समझ में आया होगा। बाकी एक पॉइंट आप लोग भी ध्यान रखेंगे कि और छत्तीसगढ़ से कौन कौन से टॉपिक में आपको वीडियो चाहिए, हार्डली 5 से 6 वीडियोज़ और हम लेके आएंगे टॉपिक्स, तो प्लीज़ वो टॉपिक्स को आप यहाँ पर कमेंट बॉक्स में मेंशन कर दीजिए कि इस इस टॉपिक से और वीडियो आने चाहिए, ताकि हमें और टॉपिक्स को सेलेक्ट करने में आसानी हो। तो चलिए फिर नेक्स्ट टॉपिक के साथ हम लोग मिलते हैं। धन्यवाद।
CGPSC की संपूर्ण तैयारी के लिए competition community के YouTube चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और डेली अपडेट्स के लिए बेल आइकन को प्रेस करना ना भूलें।